तेलंगाना में साइबराबाद जिला में बशीराबाद थाना के अंतर्गत एक कांड 6/2021 दर्ज हुआ था। इस कांड में एक अभियुक्त जो एक कंपनी का डायरेक्टर बन के गूगल प्ले स्टोर पे एक ऐप बना करके लोगों को लोन दिया करता था।
दोस्तों, जैसे कि आपको लगता है कि ये जो लोन ऐप का स्कैम है ये सिर्फ बड़े शहरों में ही चल रहा है, इनका ऑफिस जो है दिल्ली, मुंबई, गुड़गांव या जो मेट्रो सिटी है उसी में है, ऐसा नहीं है, क्योंकि रिसेंट टाइम में पुलिस ने एक शख्स को और गिरफ्तार किया है और वहाँ से पता चला है कि ये शख्स जो लेन देन करता था लोन ऐप्स के थ्रू, जो फ्रॉड इसने किया था लगभग जो है 2000 करोड़ का किया था और बहुत सारे ऐप को ये जो है ऑपरेट करता था। आज इस वीडियो में आपको तीन बातें बताने वाला हूँ। सबसे पहली बात ये बताने वाला हूँ कि साइबर पुलिस ने जो है किस प्रकार से कैसे एक नया ट्वीट डाला है जिसमें उन्होंने बताया कि कितने ऐप का जो डाटा है उन्होंने रिकवर कर लिया है, आपका जो डाटा था उसको वहाँ के सर्वर से हटा दिया गया है। साथ में दूसरा जो टॉपिक है मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारे एक Subscriber हैं, जैसा कि हमने किसी एक वीडियो में बताया था, जब भी कोई लोन Recovery Agent आपको परेशान करे आप उससे ये सवाल कर लेना, उसके बाद आपको परेशान नहीं करेगा। उसका भी मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, उनकी चैटिंग का आपको सबूत दिखाऊंगा कि किस प्रकार से जो है Recovery Agent ने उसके बाद उनको कोई कांटेक्ट नहीं किया है। और लास्ट में बात करेंगे जो रिसेंट टाइम में अभी गिरफ्तारी हुई है, पुलिस ने जो इसके ऊपर कार्रवाई की है, जो 2000 करोड़ का जो घोटाला पकड़ा गया है एक ऐसे शहर से जो बहुत बड़ा मेट्रो सिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा फेमस नहीं है, किसी की नज़र नहीं है, और ये रैकेट जो है उसके घर से चल रहा था। और कौन कौन से ऐप जो है ये शख्स चला रहा था। अगर आपने इन ऐप से लोन लिया था तो आपके लिए ये वीडियो आखिर तक देखना जरूरी है। आज इस वीडियो में ऐप का नाम मैं खुद नहीं बताऊंगा, ऐप का नाम बताएंगे जो पुलिस अधिकारी हैं वो खुद बताएंगे। जैसे कि आपको पता है मैं अपने चैनल पे कोई भी वीडियो बिना किसी प्रूफ के नहीं डालता हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप धर्रा, आप सब देख रहे हैं Tech Budhi. आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से, वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो नीचे जो लाल बटन सब्सक्राइब का, जी हाँ दोस्तों ये वाला जो लाल बटन सब्सक्राइब का, प्लीज इसको दबा लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वीडियो आप देख लेते हैं, लाइक भी आप कर देते हैं, शेयर भी आप कर देते हैं, लेकिन बहुत सारे व्यूअर हैं जो चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। बहुत अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं इस चैनल पर आपके लिए लेके आता हूं, लेकिन आप सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो देरी ना करें, नीचे लाल बटन है उसको दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अब हम बात करने वाले हैं किस प्रकार से कि चाइनीज जो लोन ऐप स्कैम चला हुआ था उसमें जो तेलंगाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए, साइबर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 100 से ज़्यादा जो ऐप है उनका जो डाटा है उसको हटा दिया है। उसका मैं आपको दिखा देता हूँ कि पुलिस ने खुद ये बताया है कि उन्होंने 100 से ज़्यादा ऐप के ऊपर जो है काम किया और जो डाटा था उसको ब्लॉक कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है साइबर क्राइम CID का एक ट्वीट है जो मैं बता रहा हूँ, जिसमें लिखा गया है कि cyber crime division CID has taken a necessary step to block access to over 100 illegal loan app। यानी CID ने जो है बहुत ज़रूरत के जो कदम वो लेते हुए जो है 100 से ज़्यादा लोन ऐप का जो एक्सेस है उसको ब्लॉक कर दिया गया है। We appeal citizen to not fall prey to such apps and report to us in case of fallen into the fictitious trap. यानी वो ये कहना चाहते हैं कि लोगों से उनकी रिक्वेस्ट है कि इस तरीके की जो लोन स्कैम है, जो लोन ऐप होते हैं, इनके झंझट में ना पड़े। अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप हमें रिपोर्ट करें, साइबर क्राइम CID को ट्विटर पे टैग करें और इस तरीके से आप इनसे बच सकते हैं। इसके बाद जो है दूसरी जो बात मैंने बताई थी कि हमारे एक Subscriber हैं, जैसे कि हमने अपनी एक वीडियो में बताया था, जब भी कोई लोन Recovery Agent आपको परेशान करे तो आपको क्या करना है, क्या पूछना है, उस वीडियो को उन्होंने फॉलो किया और उसके बाद जो Recovery Agent ने उनको परेशान करना बंद कर दिया है। यहाँ पर मैं आपको एक चैटिंग स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप इस व्हाट्सअप चैट में देख पा रहे होंगे, ये जो मैसेज है, dear customer please take note that your loan is due today, however as a form of goodwill we have decided to let you settle your payment by just repaying the initial capital you received, please contact us at, ये नंबर दिया गया अगर कोई आपकी क्वेरी है। इसके बाद जो हमारे व्यूअर हैं, जो Subscriber हैं, वो ये पूछते हैं कि give me detail of the NBFC, I wanted to talk to them. यानी हमारे जो व्यूअर हैं वो ये जानना चाहते हैं कि आपका जो लोन ऐप था जिसने हमें लोन दिया था वो कौन सी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के साथ मिलकर हमें लोन देता, मुझे उसकी डिटेल दीजिए। तो इसके बाद जो लोन रिकवरी एजेंट का रिप्लाई देखिए दोस्तों क्या आता है, वो बोलता है कि सर आपको इससे क्या फ़ायदा है, तुमने लोन लिया था, हमने दिया था, पे करने के लिए क्या प्रॉब्लम है। तो अब इनका रवैया ये है कि इलीगल तरीके से काम कर रहे थे, NBFC company detail बता नहीं रहे हैं और बोल रहे हैं कि तुमने लोन लिया था, हमने दिया था, अब पे करने में क्या प्रॉब्लम है। इसके बाद जो है हमारे व्यूअर, जैसा हमने उनको बताया था कि आपको ऐसा बोलना है, उन्होंने बोला कि RBI और पुलिस का जो स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्टर है कि भाई आप जो है NBFC company से बात करेंगे, आपको क्या प्रॉब्लम है अगर मैं NBFC company के बारे में बात करता हूँ। इसके बाद जो है इस रिकवरी एजेंट ने हमारे जो व्यूअर है उनको कॉन्टैक्ट नहीं किया है, कभी भी फ़ोन नहीं किया है, और अगर हमारे व्यूअर जो है इसको कॉल करते हैं तो ये नंबर जो है अब रीचेबल नहीं आता है। तो इस तरीके से आप इस स्टेप को फॉलो करके आपको अगर कोई रिकवरी एजेंट परेशान करता है तो आप भी बच सकते हैं। और हमारे जो Subscriber व्यूअर है उन्होंने वही स्टेप किया जो हमने वीडियो में बताया था, और उसके बाद जो लोन रिकवरी एजेंट ने उनको कभी भी कॉल नहीं किया है, परेशान नहीं किया है। जैसा हमने वीडियो में बताया था उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आपको उस वीडियो का लिंक जो है आई बटन में यहाँ मिल जाएगा, आप भी उस वीडियो को देख सकते हैं। और कोई लोन रिकवरी एजेंट अगर आपको परेशान करता है तो आप भी सेम जो मेथड है, सेम जो स्टेप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे हम बात करने वाले रिसेंट टाइम में पुलिस ने जो गिरफ्तारी की है, ना ये गिरफ्तारी दिल्ली से हुई है, ना मुंबई से हुई है, ना बेंगलोर से हुई है, ना हैदराबाद से हुई है। ये गिरफ्तारी एक ऐसे शहर से हुई जहां पर शायद कोई सोच भी नहीं सकता इस तरीके का स्कैम चल रहा होगा। और ये जो रैकेट है, ये जो ऐप है, वो शख्स अपने घर से चला रहा था और लगभग जो है 2000 करोड़ का जो इसमें स्कैम इसने किया है, और इसमें बहुत सारे ऐप जो है ये चला रहा था जिन पे काम करा, जिनके थ्रू आप लोगों को लोन दे रहा था, रिकवरी कर रहा था, बहुत ज़्यादा हाई इंटरेस्ट जो है आपसे वसूल रहा था। आगे बढ़ने से पहले आप पुलिस की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर देखिए।
इस लोन के माध्यम से वो सपोज 50,000 की राशि देता था तो अंतिम में खाते में 50,000 से कम यानी कि 28,000 30,000 रुपये आते थे और फिर वो इन लोगों को रंगदारी मांगने के नाम पे या जबरदस्ती वसूली के नाम पे तंग करता था। इसी को लेकर के कई लोगों ने आत्महत्या की थी और law and order problem create हो रही थी। उसी मामले में हम लोगों ने तेलंगाना पुलिस के साथ कार्य करते हुए इस व्यक्ति को, जो Hemant Jha नाम है, इशाकचक थाना से गिरफ्तार करके भेजा है।
तो दोस्तों, वीडियो में आपने देखा किस प्रकार से पुलिस ने ज्वाइंट ऑपरेशन चला के इस शख्स को गिरफ्तार किया है, कैसे कार्रवाई की है, कैसे उनको लीड मिली थी, ये शख्स किस तरीके से इसको ऑपरेट कर रहा था। यहाँ तक वीडियो देखने के बाद आपके जहन में यही सवाल आ रहा होगा कि ये शख्स जो 2000 करोड़ का जिसने लोन ऐप स्कैम किया है, ये कौन कौन से ऐप चला रहा था, क्या उनमें से किसी एक ऐप से आपने लोन लिया है, अगर लिया है तो वो लिस्ट आप जानना चाहते हो। आज इस वीडियो में मैं खुद की कोई लोन ऐप्स जो लिस्ट है वो शेयर नहीं करने वाला हूँ। आप इस वीडियो में आगे देखिए, पुलिस ने खुद बताया कि कौन कौन से लोन ऐप जो है इस स्कैम में उनको डाउट है, मिले हुए हैं, कौन कौन से लोन ऐप हैं जो फ्रॉड है। और मैं कोई भी वीडियो बिना किसी सबूत के नहीं बनाता हूं, जैसे कि आपको पता है। इस वीडियो को आप देखिए।
सर, कौन सा ऐप था वो?
गूगल प्ले स्टोर पे कई तरीके के ऐप जैसे flashback, lucky wallet, Rupi plus, plus Paisa, Mota Paisa या अन्य इसी तरीके के नाम की फर्जी कंपनियां चल रही थी।
तो दोस्तों, आपने देखा इस लिस्ट में कौन कौन से ऐप है। अगर आपने इन लोन ऐप से लोन लिया है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। As per police, as per इस प्रेस कॉन्फ्रेंस, पुलिस के हिसाब से ये जो लोन ऐप है सारे फ्रॉड है। वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों, और वीडियो को देखते देखते चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए थे, नीचे जो लाल बटन सब्सक्राइब का उसको दबा लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर लोन ऐप से रिगार्डिंग कोई आपका सवाल है तो नीचे कमेंट कर कर जरूर पूछे, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे।